दोस्तों, ग्राम पंचायत स्तर पे जो jalnigam विभाग है, jal jivan mission शक्ति जो योजना चलाई गई है, जिसके अंतर्गत हर घर जल पहुंचाने का जो प्रक्रिया है वो चालू करना है और ये 2024 तक लगभग कंप्लीट हो जाएगी। तो जिन ग्राम पंचायतों में ये कार्य यानी कि टंकी वाला जो कार्य है jal jivan mission के अंतर्गत चालू हो गया, तो उसके लिए 13 पदों पे जो है नियुक्ति भी किया जा रहा है, जैसे प्लम्बर, फिटर्स, राजमिस्त्री, pump operator, electrician, motor mechanic, ये सभी प्रकार के जो पद हैं वो निकाले गए हैं और लगभग सभी लोगों की जो नियुक्ति है वो कराई जा रही है ग्राम पंचायत स्तर पे। लेकिन इसमें जो सभी नौकरियां हैं वो आगे आने वाले फ्यूचर में वो सक्सेस होंगी, वो मतलब अस्थायी किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ये नौकरी के ऊपर डिपेंड करता है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे अगर अनुमान लगाया जाए कि कौन सी नौकरी परमानेंट हो सकती है, तो उसके लिए आपको बता दूँ कि आप देख सकते हैं इसमें 13 पदों की जो नियुक्ति है किया गया है। जैसे राजमिस्त्री, तो राजमिस्त्री का जो काम है वो तो हमेशा नहीं लगेगा, क्योंकि एक बार अगर टंकी बन जाती है तो लगभग 4 साल, 5 साल या 10 सालों के बाद ही कोई हो सकता है कोई समस्या आए, कहीं दीवार टूट जाए तो राजमिस्त्री को लगाया जाएगा। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन हो गए, प्लम्बर हो गए, फिटर हो गए, तो पानी की टंकी में जब काम शुरू कर दिया जाएगा तो इतना जल्दी तो ऐसा नहीं होगा कि वो टंकी ख़राब हो जाए, कहीं पे पाइप लीकेज हो जाए, क्योंकि जो, जो भी कार्य किए गए हैं वो सही तरीके से किए गए हैं, तो इतना जल्दी ख़राब होने की जो संभावना है वो भी नहीं बनती है। तो इन लोगों की जो जॉब है वो लगभग अस्थायी रूप में ही मानी जाएगी। उसके बाद जो और भी जो जॉब है जैसे, अ, मोटर मैकेनिक्स हो गए, उनका भी कुछ ऐसा ही है, कभी-कभी कोई चीज़ें कोई पार्ट ख़राब होगा तो बनाएंगे। इलेक्ट्रीशियन भी हो गए, कभी कोई चीज़, अ, गड़बड़ हो जाती है, कहीं पे वायर कट हो जाते हैं या और भी कोई इलेक्ट्रिक से जो भी प्रॉब्लम है आती है तो वो काम करेंगे, लेकिन ये हमेशा नहीं होगा। लेकिन इसमें एक जो पद है उसमें आपको हमेशा कार्य करने को देखने को मिलेगा। जैसे पंप ऑपरेटर का जो काम है वो आपको हमेशा करना होगा, क्योंकि जो पानी की टंकी जब चालू हो जाएगी तो आपको क्या करना होगा, प्रत्येक दिन टाइम से कब टंकी को खोलना है, कब बंद करना है, कब सप्लाई को चालू करना है, ताकि हर घर में पानी समय से पहुंच सके। तो ये जो जॉब है पंप ऑपरेटर की वो रेगुलर तरीके पर रखी गई है और इसमें आपको हमेशा काम करना होगा। मान लीजिए अगर आपकी जो ड्यूटी है वो 8 घंटे की या 12 घंटे की, पानी के टंकी को ओपन करना होगा ताकि हर घर जल पहुंचाया जा सके। तो यही जॉब है जो आगे आने वाले समय में अस्थायी रूप से हो सकती है और इसे परमानेंट भी किया जा सकता है, लेकिन ऐसा कुछ कहा नहीं गया है, एक बस अनुमान है कि हाँ हो सकता है। बाकी आगे कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट कर दूंगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे कोई भी अपडेट आता है तो आपको सबसे पहले पता चल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार।